नमस्ते दोस्तों वेलकम तो ग्यान इलेक्रिकल्स आज इस विड़े में लोग बात करने वाले कि कोई भी बेरिंग जो होता है उसके अंदर में कितनी क्वांटिटी में ग्रीसिंग करें क्योंकि इस इंडेस्ट्री में क्या करते हैं कि लोग पंप के हिसाब से बोल देते हैं इसमें दस पंप मार दो बाहरा पंप मार दो पंदरा पंप मार दो उस हिसाब से ग्रीसिंग करते हैं बड़कर इस कोई भी अगर आपको टेक्निकली पूछे और इंटर्वी में सब पूछ लिए आगे आप कैसे डिसाइड करते हो कि जो इंडेक्शन मोटर है उसके बेरिं गए यह जो दिखाया गया है वह एक इंडेक्शन मोट का बेरिंग है अब इस बेरिंग कर साइज जो है वह 6 005 है तो जो शीक्क्स टैबबल जिरौपाइव जो बेरिंग का कॉड़ है वह और पैसे ही आप बेरिंग का जो पूरा डाइमेंशन से वह निकाल सकते हो और कैसे से निकालना है अगर वो आपको जाना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में के दूगा वो विडियो देख लोगे तो आपको पता चल जाएगा यह जो कोड है वो एक्चुली में क्या के यहां तक का जो और यह ओपोसिट साइड तक का जो पूरा डी जो है वो सफेस 47 mm है और यह जो वीड्थ जो है यह जो वीड्थ वोट 12 mm होता है तो वैस अब हमें क्या करना है कि यह आउट डायमेटर और वीड्थ जो है वह हमें कोड पैसे मिल जाएगा कि कौन सा बेरिंग और वीड्थ बेरिंग का निकल पाऊँगे और उसके बाद आपको क्या करना है कि उसका एक एक इक्यूएशन से कि वह जैसा देखो कि कि इस इंग पॉंटिटी इन ग्राम ग्रीसिंग पॉंटिटी इस इकल टू क्या होता है कि जो आउट डायमेटर जो आउटर डायमेटर है वह डायमेटर माले मुटे पिल जाएगा तो चलो अगरें यहाँ और सो आउटर डायमेटर जो है वह कितना है हमरेश conservat यह चलो है और यह 0.005 काउन स्टन्न है आंसर जो आ जाएगा वो क्या आएगा इसकी 2.8 22.8 टू ग्राम आ गया है तेट मिन्स कि अगर 6005 का बेरिंग है तो उसमें हम एस 2.8 टू ग्राम ग्रीसिंग है वो कर सकते है क्योंकि ग्रीसिंग एसे एक्टिविटे कि उसको हम कर सकते हैं और बहुती ज्यादा भी नहीं कर सकते हुए अगर कम करेंगे तो भी क्या होगा कि अदर क्रीसिंग करना है तो आप बहूगए कि जो इतनी क्वांटिटी ग्रीज गई है वह आप यहां पर इंडिकेट कर जाएगा इस एक मीटर भी आता है और काफी जारी कंपनीज का आता है तो ग्रीज करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि इतना ग्रीजिंग मोटर में हुआ है है और काफी बार कोटी ड्लिटेर डिस उसमें करना और अमाउंट लिखा भी होते हैं व Mia काफी सरी मोटर में नहीं भी लिखा होता तो उसमें इसी साब सथ में कर सकते कर सकते यहसा आंसर इंटेविवेड को दे सकते तो ऐसा वहाप कि यह इंफर्मेशन जो है आपको पास पहली बार पहुच रही है अगर आप पहली बार यह इंफर्मेशन आपके पास पहुच रही तो प्लीज लाइक कर दीजे यह वीडियो को क्योंकि उससे में पता चलेगा कि आपके पास यह इंफर्मेशन पहली बार पहुच है और हमें यह से नया नया कंटेंट लाने में हमें और मोटिवेट करेगी ठीक्यू गैस और अपी तक आपने यूट्यूब चनल सब्सक्राइब नहीं करें सब्सक्राइब कर लिजी इसे इंटरस्टिंग टोपिक हम आपके रिए लाते रहें थेंक्यू गैस मिलते हैं नेक्स्ट लिए में